alright everybody how is everyone doing आज हमने लेकर आएं अक्सेसरीज के वीडियो जो की भोट दिन आग और जो आक्सेसरीज के हम बारे में बात करने वाले है वो है सुजूकी बर्घमाइब फर्सेसरीज के बारे में जो लेकर आये हो जो की यह फेर। गार्ड जो की बर्घमाइब का है काफी study and thick quality है मैं पहले ही सबको clear कर देता हूँ जो कि अब जो product सामने देख रहे है Bergman का सब stainless steel product है comes along with sliders तो कोई आखे comment में पूछाँ मत की भाई यह rust करेगा की नहीं करेगा तो यह stainless steel के product के नहीं कभी rust नहीं होता तो एक बाद में starting में बता देता हूँ अगर order भी करना हो तो screen पे या तो फिर description में number दिया गया है let's come back to the product so stainless steel में अच्छा powder coated किया हूँ है इसके अंदर chrome finish में मिल जाता है तो मिझे ऐसा लग रहे है black powder coated थोड़ा extra मिलते है powder coating कर तो why not powder coated पे जले जाए तो right and left side का जो guard है यहाँ पर मैं silver में बता देता हूँ ऐसे तो black वाला में बता देता हूँ पहला so यह रहा front side का guard जो कि काफी steady दिख रहा है यहाँ पर जो कि finishing भी काफी अच्छी से करी गई है and यह कुछ ऐसे लगी है गाड़ी के उपर तो शायद से वीडियो में भी run होता होगे कैसे लगता है वर्ग मैं तो काफी अच्छा steady product दिख रहा है यहाँ पर sliders के साथ मिलते है अगर गाड़ी गिर भी जाती एक तरफ तो फिर शायद आपके गाड़ी के जो body है उस पर damage नहीं होगी अभी हम black वाला rub देते है कुछ ऐसा दिखता है यह black और यह रहा silver वाला product जोगी chrome finish में मिलता है काफी अच्छा shine दे रहा है यह भी stainless steel में है बस वो जो पहले वाला था वो powder coated में था यह powder coated में यह इदम chrome finish में मिलेगा और यहाँ पर slider भी मिलेगा तो yes यह दो जो चीज है आप number जो screen पे आ रहा है या तो फिर description में number रखा हुआ है तो वहां से phone करके तो pricing के लिए अगर जानना हो तो yes whatsapp number मैंने description में रखा हुआ है तो आप उससे contact कर सकते हो all right so next accessory है जो की है rear guard जो rear जो पीछे का guard बोला जाता है वो है अच्छी thick quality की piping यहाँ पर use कई गई है यहाँ पर एक कुछ देखने को मिल रहा है कुछ नया चीज BS ने डाला है जो blue color में आपको दिख रहा है वह है hard plastic के sliders तो hard plastic के sliders है वह बहुत कामकी चीज़ है अगर समझो कि गाड़ी किदर touch हो यह right और left में गिरती भी है तो first impact sliders पर आएगा बाद में गाड़ पर आएगा so yes almost 50 to 60 percent जो मार है वह पहले यह impact ले लेगा और side की जो fairings होती है side की जो body होती हो एदम safe हो जाती है so yes very good अच्छा खासा सोचा है BS ने तो yes यह है black में और यह रहा silver में तो silver वाला भी है काफी अच्छा दिख रहा है यहां पर एदम chrome face of गाड़ी अगर road पर चलीगी तो sunshine इस पर गिरेगा तो क्या चंके गाए तो लोग जोचें कि यह कुंसा गाल लगा थी इतना thick quality वाला so yes काफी thick product है और stainless steel में यहां पर भी आपको sliders जरूर मिल जाएगे लेकिन अभी इसमें लगाया हुआ नहीं है तो पूरे के पूरे parcel में आपको मिल जाएगे अभी और इक चीज बहुत इंपॉर्डन पार्ट है और नहीं चीज़े भी आपको बता देता हूँ तो तीसरा product है हमने भी आपको बनाया है वह है आगे की plate जो कि यहां पर जो driver seat के आगे जो जगा रहती है नीचे पैर रखने के लिए या कुछ लगेज रखने के लिए त प्रिंटिंग देखने को मिलती है यहां पर बर्गमेन का भी दिख रहा है कि यहां ओविसली बर्गमेन की गाड़ी है तो फिर बर्गमेन तो लिकावा तो होना चीज और अच्छा कासा रगेज रफ डिसाइन दिया है तो आपका पेर भी यहां पर स्लिप ने होगा तो प्रिंटिंग देखने को मिलते हैं यहां पर अच्छा खासा बैकरेस्ट मिलते हैं जो लोर बैक को सपोर्ट करता है जो पीछे बैठने इंसान के लिए उनके लिए यह बैकरेसे और यह जो आपको दिख रहे है वहां पर वह डिरेकली गाड़ी में फिट होगा अपको एक्स्टरा चीज करने की ज़रूद नहीं है लेकिन यह डिरेकली जो पीछे का ग्रैब रेल्स होता है वहां पर डिरेकली फिट है तो ज़्यादा कुछ इदर उदर करनी की ज़रूद नहीं सबी चीज अक्सेशरी के पास मिलेगी क्रैश गार्ड फिर बाद ने आगी की प्लेट पिलियन सीड का जो बैकरेस्ट है वो मिलेगा और आगे का गार्ड पीच्छे का गार्ड सब कुछ मिलेगा येस नमबर डिस्क्रिप्शन में याल सी यू सून इन नेक्स वीडियो बावाई